नल के पास बैठी एक लड़की बरतन मांसते मांसते एक गाना गाती है गाना था जाने क्यों लोग महबत क्या करते हैं दरसल इस गाने को गाया था फिल्म महबूप की महंदी में लतामंगेश करने और जैसे ही उस लड़की ने ये गाना गाया उसके बाद सोशल मीडिया पर ये गाना बहुत तीजी के साथ viral होने लगा नजाने कितने लोगों ने इस गाने को अपने status पर लगाया तो कुस लोगों ने facebook पर share किया तो किस लोगों ने इसे youtube पर डाला और instagram पर tiktok नजाने कहा कहा तक ये गाना पहुँच रहा था अपने ट्यूटर पर शेयर कर दिया उसके बात लाखों लोगों की डिमांड बन गई कि आखिरकार ये लड़की कौन है इसका नाम क्या है और देखते ही देखते इंडियन आइडल के जो बारवा सिजन था उस बारवे सिजन में उस लड़की का और उसके भाई का चेहरा दिखाये देता है तो लोग फिर उस गाने को एक बार फिर से सुनते है तो लोगों की याद ताजा हो जाती है कि ये लड़की ने कितना खुबसूरत गाना गाया था आज उस लड़की को पूरा हिंदुस्तान जानता है बलकि कई मुलकों में लोग पहचानते है उस लड़की का नाम है फर्मानी नाज जिसके यूट्यूब पर लगभग 50 लाख सबस्काइवर है और फेस बुक पर लगभग 35 लाख फालोवर है ये आज की कहानी उस लड़की के परिवार से रिलेट कहानी है जिसमें एक महिला को अपने ही परिवार के एक लड़के से प्यार हो जाता है ये देवर और भावी के प्यार में फर्मानी नाच के सगे भाई और परिवार के कई लोग कातिल बन जाते है आज की कहानी वाकिए हैरान करने वाली कहानी है कि रिष्टों को तार-तार कर देने वाली कहानी है ये कहानी उस लड़की की है जिसने हर-हर शंभू गाना गाकर पूरे हिंदुस्तान ही नहीं कई मुलकों में अपनी पहचान इस्ताफित कर दी थी आदार नमस्कार सस्त्रियकाल में उस्मान सेफी आज की जो सची घटना मैं आपको सौने जा रहा हूँ इस सची घटना है उत्तर प्रदेश का एक जिला है मुजफर नगर और मुजफर नगर जिले का एक थाना लगता है रतनपूरी दरसल रतनपूरी थाना छेतर का गाउं है महम्मत पूर माफी और बात कर रहा हूँ 5 अगस्त 2023 की रात लगवक आठ बच कर पंधरे मिट पर इस मुहम्मत पूर माफी गाउं का रहने वाला एक 17 साल का लड़का जिसका नाम खुर्शीद होता है उसका छोटे भाई का नाम फरीद दोनों ही भाई पहले खुर्शीद अपने घर से निगला टहलने के लिए और पीचे पीचे फरीद भी आ जाता है खुर्शीद अपने छोटे भाई फरीद से कहता है कि तुम सीधे घर चले जाओ और मुझे यहां टहलना है मैं तो रो जाता हूँ लेकिन फरीद जिद कर रहा था कि मुझे भी तुम्हारे साथ टेलना है अभी गाउं से यह महमदपुर माफी और रतनपुरी सालावा एक मार्ग लगता है उसमें महज डेड़ सु मीटर की दूरी पर अभी यह खुर्शीद पहुंचा ही था मैंस जो 17 साल की उमर के लड़का होता है और देखते ही देखते ही एक के खेत में से दो तिन लोग निकल के आते हैं और तावर तोर धारदार हतियार से इस खुर्शीद पर वार कर देते हैं इतनी जोर जोर से वो चीखता है चिलाता है अपने भाई फरीद से कहता कि फरीद तुम यहां से भाग जाओ नहीं तो यह लोग तुम्हें भी मार डालंगे और फरीद भी अब जोड़ जोड़ से चीखने लगता है चिलाने लगता है उसकी चीख और फुकार सुनने के बाद गाउं के लोग जब उस ओड़ दोड़ते हैं जहां पर ये चीख फुकार मची थी तो वो तीन लोग अपनी बाइक स्प्लेंडर पर बैट कर सवार हो जाते हैं वह से भाग जाते हैं और उसके बाद फिर इस लड़के को जिसकी उमर सत्रे साल है खुरशीद नाम है उसे hospital लेके जाते हैं और hospital जाते जाते वो दम तोड़ देता है लेकिन बताता है कि एक के खेत में से तीन लोग निकल के रहे थे उन्होंने ही हमला बोला और एक बाइक थी जिस बाइक से वो भागे हैं बस इतना था अब देखते ही देखते ये जो घटना था ये जो हत्या का या फिर फेस्बूक या यूट्यूब हर जगे इसकी लाखों करोडों फॉलोवर हैं उसकी लोग उसकी गाने सुनते हैं उसकी लिखे हुए गानों को जुसनते हैं देखते हैं पुलिस पर दवाब पढ़ने लगता है और इसके बाद नाके बल उस हॉस्पिटल में मलकी अग किसने किया है क्या मामला है अब पुलिस करे तो क्या करे पुलिस ने इस बीच में लगबख 300 से जादा लोगों से पूश्टाच की लेकिन इस जिस रोट पर ये कतल हुआ था उस रोट पर दूर दूर तक कोई CCB कैमरे नहीं थे फिर भी पुलिस ने कैमरों की तलाश की जो सक्सेस नहीं मिलती है आखिरकार पुलिस करे तो क्या करे धीरे धीरे करके वक्त आगे बढ़ने लगता है और जो वक्त आगे बढ़ने लगता है तो पुलिस पर दबाब भी बढ़ रहा था और लोगों की कई तरह के सवालिया निशान थे जो पुलिस पर लग रहे थे कि अपना इमानदार से काम नहीं कर रही है लेकिन इस जिले के जो S.P. होते हैं संजीब सुमन साथी S.P. दिहाद अतुल श्रिवास्तब ने भी एक कसम खाये थे कि जो भी असली कातिल होंगे उन असली कातिलों को ही जेल भीजा जाएगा बहले ही चाहे थोड़ा सा वक्त लग चाहे थोड़ा सा समय क्यों ना लग जाए लेकिन जेल जाएंगे तो असली कातिल ही जाएंगे अब इसके बाद पुलिस ने SOG टीम सहित तीन अलेग लग टीम गठित करते हैं और तीन टीम गठित करने के बाद हर एंगे पर जाच करने की कोड़िश करते हैं इस परिवार की जीतनी वी लोगों से दुश्मणी है या से लड़के का इसके परिवार के किसी सदस्या किसी से कोई अफियर तो नहीं हर ए पुलिस इस नए नमबर की जब तलास में जूटती है तो कतल होने से महज दो दिन पहले ही वो नमबर अलोट किया गया था लिया गया था और एक दो बार उससे और बाचीत होई थी अब पुलिस ने उस नमबर की जांच परताल करनी शूरू की है तब जाकर पता चलता है कि इ गड़का कर रहा है जिसका नाम है फर्याद जिसके बाप का नाम है उजागर जो की पूट खास रोहटा थाना लगता है जिला मेरट का वो रहने वाला है पुलिस इसे गरिफतार करती है हिरासत मिलेती है और उससे सकती से अपने तरीके से पूश्टाश करती है तो पूश् उसकी पतनी है और उसकी साली है उसकी पतनी और साली से इसी के सगे चचेरे भाईयों का अफेर हो जाता है यानि कि पतनी से जो अफेर होता है उसके भाई मुर्शीत का अफेर होता है जो की सगा चचेरा भाई होता है और उसके जो साली होती है उससे खुर्शीत का होता है और इसकागरमन के लिए ऐसी एकांत वाली जगेवे जाना होता था, तो फरमानी नाज भी, उसका भाई फरमान भी दोनों दूर दूर रहते थे और इसी दूर दूर रहने के वएशे से घर पर इसका यानि की मुर्शीत का आना जाना शुरू हो जाता है, और जब वो घर पर जाता था तबी फर्मानी के भाई से उसकी भावी से उसका अवयत सम्मन्ध हो जाता है और वो दोनों एक दूसर जात इस तरह के एनितिक रिष्टे में बंद जाते हैं इस बात का किसी को भी कोई इल्म नहीं था कोई जानकारी नहीं थी लेकिन फर्मानी नाच का जो भाई हो को लगती है तो उन लोगों ने इस बात पर एत्राज किया और पता चलता है कि कोई और नहीं फर्मानी का ही सगा चचेरा भाई जो दोनों भाई है वो एक छोटी बहन से भी लगा हुआ है और दूसरी बहन से भी लगा हुआ है इस तरह से उन्हें गुस्सा आता है और इसकी करते हैं चार अगस्त दो हजार तेहिस को हापड में एक मीटिंग के बाद ये घर में बैठते हैं और बैठने बादी प्लान करते हैं कि अब इनका कतल किया जाना चाहिए यानि कि मुर्शीद को भी मारा जाना है और खुर्शीद को भी मारा जाना है मुर्शीद और खुर् बाइक से आते हैं और बाइक साने के बाद एक के खेत में जाकर छिप जाते हैं क्योंकि इन्हें फर्माने के भाई फर्मान ने और उसके बाप आरिफ ने ये पूरी इंफोर्मेशन दी थी कि ये कब घर से निकलता है और यहीं से जब घर से निकलता है खाना खाकर टहलने के तब ही ने सूचना दी जाते हैं कि वो निकल चुका है। क्योंकि परिवार की जो रिश्टे तारतार हो रहे थे ये भी बताने की कोशिश की गई थी पुलिस की दोरा कि उस लड़के को समझाने की भी कोशिश की लेकिन लड़का अपनी जिद पर अड़ा हुआ था वो मान नहीं रहा था और उसके बाद फिर पुलिस ने फरमानी की पिता आरिफ को उसके भाई फरमान को एक रिश्टदार हैं फर्याद जाकिर इनको गरिफतार कर लिया है और एक और आरोपी है जिसको भी जल्द गरिफतार करने की बात की जा रही है जैसे ही इस घटना करम का खुलासा होता है पता चलता है कि पर फरमानी की जो पिता है उ उसे चुड़ चुका है। बाप उसका डटेकती में गया है। और उसका बहाई एक कतल में गया है। लोग ये जानना चाहते थे कि आखिरकार का फरमानी का पर शुर्मानी जिन्दगी में भले ही चाहए कितनी शौरत उसने हासल कर ली हो। लेकिन उसके परिवार के संट जो गुल खिलाएं हैं वो भी किसी से छिपे नही से हैं दोस्तो इस पूरे घटना करमी को सुनने का उद्धेश है किसी को परशान करना नहीं रहिए किसी का दिल दुखाना नहीं है बलकuce आपको जागुर करना हैं आपको सचीत करना है आपको बताना है कि इस कहानी में फर्मानि नाच की भावी का उसके चचैरे भाई से जदी अफ़िः हो गया था तो यहाँ पर पुलिस का साहरा लेना चाहिए था पुलिस से बाचीट करनी चाहिए थी किसे क्तल नहीं करना चाहिए था और शुक्र है कि यहां पर दो कतल करने के लिया है थे लेकिन एक ही कतल हुआ दूसरे की जिन्दगी बच चुकी है दोस्तो आज जाते जाते आज रोनक कुमार हैं हर्याना के रहने वाले हैं साथ ही मेरट के रहने वाले बिट्टू कुमार हैं मेबात के रहने वाले मुहमद आरिफ हैं और फहत खान आज इनका जनम दिन हैं इनको जनम दिन की बहुत सारे शुपकामना हैं बहुत बहुत सौदी अरफ से हैं, नसी मनसूरी बकसर से, साबिर मिड़जा और हर्देप सिंग सोन भदर से, परशान चोहान खुरजा से हैं। इन लोगों ने नाम लेनी की अपील की थी, आप सब लोग अपना ख्यार रखें, सुरक्षित रहें, जैहिन, जैभारत।